दोस्तो हमारे बहुत सारे श्रोता ने ये कमेंट किया था कि क्या नारिल पानी पीने से बढ़ जाता है शुगर लेवल जिहां दोस्तो आज मैं इसी के बारे में आपको पुरी जानकारी देने वाला हूँ डाटीज यानी मदू में के मरीजों की संख्या बहुत तेई से बढ़ रही है डाटीज मरीजों का तेई से बढ़ता आकड़ा दुणिया बर में चिंदा का विषय बन में इस बिमारी में बलड शुगर लेवल बढ़ जाता है जिस से इंसुलीन शंप्ता परभावित होती है ऐसे में अक्सर diabetes patient अपनी diet का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने लगते हैं ताकि उनका sugar level खीक बना रहे हैं लेकिन सावधानी बरतने के कारण से आप अपनी diet में एसी कई चीजों को शाविल नहीं कर पाते हैं जो कि आपके लिए फाइदेमंद है इसमें से एक है नारिल पानी diabetes patient को लगता है कि नारिल पानी पीने से sugar level बढ़ जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है अगर diabetes patient सही मात्रा में नारिल पानी पीएंगे तो diabetes कंट्रोल में ही रहेगी कितनी मात्रा आपको लेनी है ये भी जान लीजे Journal of Medical Food में प्रकाशित एक study में ये बात कही गई है कि नारिल पानी diabetes को कंट्रोल में रखता है लेकिन diabetes के मरीजों को दिन में सिर्फ एक ग्रास नारिल पानी ही पीना चाहिए भले ही इसमें बहुत सारे स्वास्त वर्दक गुण छुपे हैं लेकिन ज्यादा मातरा में नारिल पानी पीना diabetes मरीजों के लिए खतरनाक हो सकता है जिहां दोस्तों यह आप जान लीजिए Diabetes में क्यों फाइदमन है नारिल पानी? नारिल पानी खून से शुकर लेबल को कम करता है दरसल इंसुलिन की कमी की वज़े से Diabetes की समस्या होती है नारिल पानी इंसुलीन को बढ़ाता है मेक्रोबायोटिक पोशन विशेशग्गे और हेल्थ कोच शिल्पा अरोड़ा का कहना है कि नारिल पानी में प्रोटीन प्राकर्तिक उच्छ प्रोटेश्यम और प्राकर्तिक मिठास होती है जो Diabetes मरीजों के लिए बहुत अच्छा है इसके साथ ही नारिल पानी में मिनरल मेक डिजिज्ग और पोटेश्यम होता है जो शरीर में pH संतुलन बनाए रखता है और आपकी पाचन शक्ति को भी ठीक रखता है इसके लावा पानी पीने से किड्नी ठीक ढंसे आपकी काम भी करती है दोस्तो ध्यान रखने वाली बात यह है जरूरी यह नहीं है कि कोई चीज अगर किसी के एक के लिए सही है तो वह सभी के लिए ठीक हो डाइबिटीज मरीज नारिल पानी पीने से पहले एक बार डाक्टर के सलाव जरूर ले लें क्योंकि आपकी diabetes किस level की है उसमें कितना नारिल पानी की आवशकता है ये वो ही बता पाएंगे आपकी condition को देखके तो दोस्तों आप आने वाली और भी महतुन जानकारियों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए धन्यवाद